Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, सेहतमंद होंगे। और आज का व्लॉग बहुत स्पेशल है क्योंकि आज मैंने बहुत अच्छी रेसिपीज़ आपको बताई है। सो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, व्लॉग पूरा देखिएगा, आपको बहुत यूज़फुल टिप्स मिलने वाली है। तो यहाँ पर फ़िलहाल बजे हैं, दोपहर का टाइम है, कितना टाइम हुआ है वो तो मुझे नहीं पता, I think दो बजे है, हाँ दो बजे का शायद टाइम है। और यहाँ पर मैं आफ्टर लंच यहाँ पर मैं चूड़ियाँ ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी तो सोच रही थी मैं अपनी चूड़ियाँ ऑर्गेनाइज़ कर दूँ। और मेरे पास क्या-क्या चूड़ियों का कलेक्शन है उसके लिए मैंने ऑलरेडी थ्री वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हो माय बैंगल कलेक्शन तो प्लीज़ आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थ्री लिंक दी गई हुई है, आप वीडियो देख सकते हैं। तो चूड़ियाँ ऑर्गेनाइज़ करते करते फिर थोड़ी देर हम लोगों ने टीवी देखा। उसके बाद यहाँ पर हो गई है शाम, शाम के बजे हैं चार और यहाँ पर मैं बना रही हूँ इवनिंग टी। आ, वैसे मैं टी पीती नहीं हूँ, लेकिन अभी विंटर है और हमारी यूपी में इतनी ज़्यादा ठंड बढ़ गई है कि बिना टी बिना पिए नहीं चलता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ गई है अब। तो यहाँ पर आप मेरा न्यू न्यू किचन देख रहे होंगे, बहुत अच्छा लग रहा है रियली। तो यहाँ पर मैं चाय बना रही हूँ और आप देख सकते हो मैं <laughs> गुनगुनाते हुए काम कर रही हूँ। तो बस चाय बनाते बनाते एकदम से बेटे को शहद खाने की इच्छा हुई, क्योंकि विंटर में तो वैसे भी आप अपने बच्चों को शहद दिया कीजिए, या तो फिर आप दूध में या वार्म वाटर में शहद, लेकिन मेरा बेटा रोज़ ऐसे ही एक या दो चम्मच सुबह शाम शहद खाता ही है। तो बस यहाँ पर चाय बना ली है मैंने। इसमें चाय में थोड़ा सा बॉइलिंग हो गया था, थोड़ा सा मैंने दूध डाल दिया है। तो बस थोड़ी सी चाय पक जाए फिर हम सभी लोग मिलकर चाय पियेंगे। तो चाय थोड़ा सा विंटर है तो अदरक, तुलसी, लौंग ये सारी चीज़ें डालकर ही बनाइएगा, क्योंकि अ, अभी ना विंटर में जुकाम, सर्दी, खांसी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने चाय ले ली है। तो चाय पीने के बाद यहाँ पर मैं करने लगी हूँ डिनर की प्रिपरेशन। तो यहाँ पर ली है मैंने ये वाली सूजी और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे इंग्रेडिएंट्स है, रिच प्रोटीन एंड विटामिन है और बिल्कुल हेल्दी सूजी है ये। तो यहाँ पर ये सूजी मैंने ली है अ, दो कप, दो कप थोड़ा सा एक चम्मच और बस इतना ही।
और यहाँ पर मैं बना रही हूँ इडली। जी हाँ, south Indian dinner बना रही हूँ आज मैं। तो सोचा आप सभी लोगों को इडली की रेसिपी बता दे। तो यहाँ पर मैंने, आप देख सकते हो, मोटी वाली सूजी ली है। तो अगर आपके पास नहीं हो, छोटी वाली हो तो आप वो लीजिए, लेकिन मैंने यहाँ पर मोटी वाली सूजी ली है। एक कप मैंने यहाँ पर फेंटा हुआ दही ले लिया है, होममेड दही है ये, तो बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं होगा। तो दही लेने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी सूजी, जो हमने दो कप के लगभग ली थी, और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। यहाँ पर मैं इडली का बैटर बना के रख दूँगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल दिया है मैंने, और सेम कप से जिससे हमने दही लिया था उसी कप से मैं इसमें पानी डालते हुए एक अच्छा सा बैटर बना लूँगी। तो आप एकदम से पानी मत डालिए, क्योंकि क्या होता है ना, ज़्यादा डालोगे तो फिर बैटर लूज़ हो जाएगा, पतला हो जाएगा, कम डालोगे तो गाढ़ा हो जाएगा। तो मैं यही आपसे सजेस्ट करूँगी कि आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक अच्छा सा स्मूथ बैटर बना लीजिए। आप देख सकते हो मैं किस तरीके से फेंट रही हूँ। मैंने एक स्पून ले ली है और अच्छे से हमें फेंटते हुए बैटर रेडी करना है। मुझे थोड़ा सा पानी और कम लगा तो मैंने डाल दिया। और आप बहुत सारे लोग दाल चावल से इडली बनाते हैं, लेकिन एक बार आप मेरे तरीके से सूजी का इडली ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। थर्टी मिनट के लिए मैंने इसको रेस्ट दे दिया है। यहाँ पर मैं सांभर की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो सांभर बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले ली है अरहर की दाल। तो अरहर की दाल मैंने ली थी यहाँ पर दो कप। जी हाँ, क्योंकि सांभर अभी विंटर है तो आप एज अ सूप भी ले सकते हो, काफ़ी अच्छा लगता है सांभर गरम-गरम। तो बस यहाँ पर मैं दाल को बॉईल कर लूँगी। और इसी दाल के लिए यहाँ पर मैंने लौकी कट कर ली थी। आपके पास जो भी वेजिटेबल हो वो डाल सकते हो, पम्पकिन हो तो पम्पकिन डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास लौकी थी। बिल्कुल महीन कट करके लौकी डाल दी है मैंने। और इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा और पानी, हल्का सा नमक एंड हल्दी डालकर इसको हम बॉईल कर लेंगे हाई फ्लेम पे टू विसल आने तक। तो बस थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। और मैं जिस तरीके से सांभर बनाऊंगी उस प्रकार से अगर आप सांभर बनाओगे तो यकीन मानिए बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, होटल स्टाइल आपका सांभर बन के रेडी होगा। ट्राई ज़रूर कीजिए। थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया है ताकि दाल हमारी जो बॉईल होगी वो बाहर ना निकले। तो बस यहाँ पर मैंने रख दिया है अपना प्रेशर कुकर हाई फ्लेम पे टू विसल आने तक।
तो जब तक हमारी दाल बॉईल हो रही है सांभर के लिए, जब तक हम फ्री तो नहीं बैठ सकते, तो साथ ही साथ हम कुछ और भी प्रिपरेशन कर लेते हैं। दाल वगैरह बॉईल हो रही थी जब तक मैंने कटिंग कर ली थी सारी वेजिटेबल की। और यहाँ पर मैं फ्राई करने लगी हूँ सांभर। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से कुक करना ज़रूरी है। आप देख सकते हो दाल कितनी अच्छे से गल गई है। तो दाल हमारी बॉईल हो गई है, इसको अच्छे से मैंने फेंट दी थी। बॉईल हो जाए दाल तो आप थोड़ा सा फेंट दीजिए। मस्टर्ड ऑयल अच्छे से कुक करना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा स्मोकीनेस हो जाए ऑयल। उसके बाद मैंने सरसों डाल दिया है, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, दो लाल खड़ी मिर्च और ऑनियन। और ध्यान रखें अनियन आपको ना स्क्वायर कट नहीं करनी, इस तरीके से लंबी लंबी कट करनी है जिस तरीके से मैंने की है। थोड़ा सा ऑनियन ज़्यादा ही रखिएगा, सांभर में बहुत टेस्टी लगता है। थोड़ा सा मैंने ऑनियन डाल दिया है, इसको अब हमें अच्छे से पका लेना है। और इस स्टेज पे मैं डाल दूँगी यहाँ पर करी पत्ते। करी पत्ते मोस्ट इम्पॉर्टेंट है गाइस सांभर में, करी पत्ते आप ज़रूर डालिएगा, बहुत स्वादिष्ट लगते हैं और रियल टेस्ट जो है करी पत्तों से आता है। south Indian में करी पत्ते तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो करी पत्ते मैंने यहाँ पर फ्रेश लिए हैं, अगर आपके पास स्टोर किए हुए हैं तो नो डाउट आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ऑनियन हमारी थोड़ी सी ब्राउन हो जाए, उसके बाद यहाँ पर मैं टोमेटो चॉप करके डाल दूँगी। रफली चॉप करके डाल दिया है मैंने, बिल्कुल महीन कट नहीं किया, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने दो टोमेटो डाल दिए हैं कट करके। आप देख सकते हो मेरे आटे वाले हाथ है <laughs> साइड बाय साइड मैं आटा गूँथ रही थी मैं अपने सासू माँ और ससुर जी के लिए, क्योंकि मेरे यहाँ पर जो मम्मी पापा हैं वो उनको ना मतलब जैसे हम कैसे अगर सूजी की इडली और सांभर तो that's it हो गया डिनर। उनको ना आ, मतलब जो होता है ना, जो स्पेशल डिनर, जो देसी डिनर होता है, जैसे कि दाल चावल सब्जी रोटी, ये चाहिए ही चाहिए। तो फिर उनके लिए मैं रोटियां भी बनाने वाली थी, तो आटा गूँथ रही थी। और यहाँ पर साइड बाय साइड मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं, जैसे कि नमक, हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और सांभर मसाला। तो मैंने यहाँ पर एवरेस्ट का सांभर मसाला लिया है, आप अपना मन पसंदीदा कोई भी सांभर मसाला ले सकते हैं। आप देख सकते हो बढ़िया अच्छे से हमारा मसाला पक रहा है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने गुड़ डाल दिया है, गुड़ या चीनी आप थोड़ा सा डाल दीजिए, इससे हमारा टेस्ट बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा। और जो हमने दाल बॉईल की हुई थी ना, वो मैंने डाल दी है दाल और लौकी। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से मैश हो गई थी दाल। नॉर्मली जब अपन दाल चावल बनाते हैं वो एक विसल लगाते हैं, लेकिन आप जब सांभर बनाओ तो दो विसल लगा लीजिए।
इससे क्या होगा, काफ़ी अच्छे से हमारी दाल गल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने अपने अकॉर्डिंग पानी डाल दिया है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया है दो चम्मच, क्योंकि सांभर जब तक खट्टा खट्टा ना हो जब तक मज़ा नहीं आता। तो थोड़ा सा खट्टापन आए हमारे सांभर में, टेस्ट आए खट्टा खट्टा, इसलिए मैंने आमचूर पाउडर डाल दिया। आप इसकी जगह इमली यूज़ कर सकते हो या इमली का पल्प, लेकिन आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। फ़िलहाल में आ, बहुत जल्दी मिल जाता है और हमारे किचन में अवेलेबल होता है। तो सांभर हमारा बॉईल हो रहा है जब तक मैं यहाँ पर इडली के लिए प्रिपरेशन कर लेती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ कटोरी में इडली। मेरे पास इडली का सांचा है नहीं, तो मैं इस तरीके से कटोरियों में इडली बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से चलनी ले ली है और पांच कटोरियाँ ले ली हैं, जितने भी आपके बर्तन में बन जाएं। इसमें मैं ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर रही हूँ कटोरियों को, ताकि सांभर हमारा, सॉरी <laughs> इडली हमारी जब आ, हम प्लेट आउट करेंगे तो आराम से निकल जाएगी। एक कढ़ाई में मैंने पानी ले लिया है, इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम इस तरीके से छलनी रखेंगे और इसकी जो लिड है कढ़ाई की वो हम ऊपर से रख देंगे ताकि हमारी इडली बिल्कुल अच्छे से बॉईल हो, अच्छे से स्टीम हो जाए, राइट। इस तरीके से हम कवर करके रखेंगे। तो बिना सांचे के भी आप इडली बना सकते हैं, सो डोंट वरी. आपके पास भी, क्योंकि हम सभी लोगों के पास इस तरीके से छोटी-छोटी कटोरियाँ होती ही हैं, छलनी भी होती है, कढ़ाई भी होती है, तो आप इस तरीके से बिना सांचे के घर पर सूजी की इडली आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा बैटर काफ़ी अच्छा ऐसा स्मूथ हो गया है और सूजी की जो दाने हैं, कण हैं, काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। तो इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा और दही, क्योंकि थोड़ा सा पतला लगा मुझे बैटर। अगर आपका दही खट्टा है तो आप पानी डाल सकते हैं। तो आधा बैटर जो है वो मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। यहाँ पर मैंने दूसरे बाउल में आधा बैटर निकाल लिया। अब हम इसमें डालेंगे baking soda and baking powder. तो एक चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर लिया है और आधा चम्मच बेकिंग सोडा लिया है। अच्छे से हम मिक्स कर देंगे, आप देख सकते हो। बिल्कुल हमें अच्छे से मिक्स करना है, कहीं भी इसके चंक्स ना रह जाएं। बिल्कुल हमें स्मूथ बैटर बनाना है। और आप जब मिक्स करेंगे तो आपको लगेगा, फील होगा कि आपका बैटर बिल्कुल स्मूथ हो गया है। And you can see small bubbles, आप देख सकते हो कितने छोटे-छोटे बबल्स आ गए हैं हमारे बैटर में। तो ये बिल्कुल सही तरीका है। और ये, अ, अगर आपके में आ रहे हैं बबल्स आपके बैटर में तो समझ लो आप बिल्कुल सही जा रहे हो। <laughs> तो बस अब हम थोड़ा-थोड़ा बैटर, अ, सारी कटोरियों में डाल देंगे। इडली का जो बैटर हमने बनाकर रेडी किया था इस तरीके से अ, सभी इक्वल इक्वल हम लोग फिल कर देंगे। अगर आपके पास सांचा है तो आप अपने सांचे में भी इस तरीके से इडली बना सकते हैं।
अच्छे से टैप कर देंगे। तो अच्छे से टैप करने के बाद यहाँ पर हमारा पानी भी अच्छे से बॉईल होने लगा है और इसमें हम रख देंगे हमारा फील किया हुआ इडली का बैटर और इसको हम अच्छे से कवर कर देंगे। एंड यहाँ पर मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पे टेन मिनट्स के लिए इडली को बॉईल किया था। तो आप टेन मिनट्स के लिए बॉईल कर लेना, फिर आप चेक कर लीजिएगा। तो हमारी इडली बॉईल हो रही है। तो यहाँ पर देखिए मीन वाइज यहाँ पर हमारा सांभर भी बनके रेडी हो गया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। बहुत यमी सांभर बना था गाइस, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, आप मान जाओगे रियली बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। एकदम क्विक और इजीली बन जाएगा, आप एक बार ट्राई कीजिए ना। और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने सांभर जब खोला, ओपन किया तो मैंने चेक किया तो हमारा नाइफ़ बिल्कुल क्लीन आया। इसका मतलब सांभर अच्छे से बन गया है। तो आप चेक कर लीजिएगा नाइफ़ या स्पून डालकर। तो इडली को अब हमें अच्छे से ठंडा होने देना है। तो इडली को यहाँ पर मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया है, इतना ठंडा कि आप उसको छू सकें। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से कर रही हूँ, बिल्कुल स्मूथली निकल आ रहा है। देखिए बिल्कुल आराम से निकल आ रही है हमारी इडली और बिल्कुल अच्छी स्मूथ सॉफ्ट बिल्कुल बाज़ार जैसी इडली बनकर रेडी हुई है। देखिए यहाँ पर मैं आपको तोड़ कर भी बता रही हूँ, इसमें जो छोटी-छोटी जालियाँ आई है ना, बिल्कुल बाज़ार जैसा लुक है। तो यहाँ पर मैंने प्लेट आउट कर लिया है idli sambhar with some onions. तो ऑनियंस काफ़ी अच्छे लगते हैं इडली सांभर के साथ स्पेशली। तो यहाँ पर हमने बनाया बिना सांचे के सूजी की idli and sambhar. I hope मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो चलो मैं अपनी फैमिली को सर्व करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी और मैं पूछने वाली हूँ अपनी हबी से कि <laughs> कैसी बनी है, क्योंकि इनका तो फेवरेट है और I think हम सभी लोगों का south Indian फेवरेट है, राइट। तो चलो मैं इनसे पूछती हूँ कैसी बनी, आप लोग सुनिएगा ध्यान से <laughs> क्योंकि मेरा, मैं, मैं जब भी खाना बनाती हूँ थोड़ा सा नमक कम रहता है, सो don't mind.
क्या बोलना
कैसा बना सांभर?
बहुत अच्छा।
हम्म। <laughs> इडली खाओ, सॉफ्ट सॉफ्ट है एकदम,
हम्म।
है ना, बिल्कुल मार्केट टाइप।
मार्केट से अच्छी।
क्या?
मार्केट से भी अच्छी।
अच्छा।
एंड यहाँ पर ना ये लाई थे पेस्ट्री, तो एक पेस्ट्री खुद खा गए और बाकी की दो बची हुई है मेरे लिए और श्रेय के लिए। ये येलो वाली श्रेय ने खुद मंगाई थी अपने लिए एंड मुझे ना चॉकलेट वाली बहुत पसंद है, मैंगो वाली श्रेय की थी। और डिनर करने के बाद यहाँ पर मैंने अपना किचन अच्छे से क्लीन कर दिया है। थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम है, प्लीज़ एडजस्ट कर लेना। सो गाइस, यहीं तक का था आज का मेरा व्लॉग। अगर आपको आज का मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो, उसमें बताई गई हुई इडली सांभर की रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना छोटा सा, और अगर आपको लगे ये वीडियो किसी के यूज़फुल हो सकता है तो प्लीज़ इसे शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, हेल्दी रहिए। Thank you so much for watching this video and bye bye, take care.